हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की एक नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि नर्सिंग ऑफिसर की जो वैकेंसी निकलकर यूपीएससी के माध्यम से आई है उसमें आप कैसे आवेदन कर पाएंगे। अगर फॉर्म की बात की जाए तो इसकी शुरुआत जो हुई है 7 मार्च 2024 से हुई है और इसकी अंतिम तिथि जो है वो 27 मार्च 2024 है। तो आप लोग इसमें कैसे आवेदन कर पाएंगे, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है सबसे पहले जान लेते हैं। अगर आप इसमें फॉर्म भरना चाहते हैं तो इसमें एलिजिबिलिटी की अगर बात की जाए तो लिखा हुआ है कि BSc honours in nursing from recognised universities of institute of regular यहाँ पर दिया गया है। इसके माध्यम से आपने कोर्स किया है बीएससी नर्सिंग का from recognised university or institute अथवा post basic BSc nursing from recognised universities institutes यहाँ पर दिया गया है। अगर आपने डिप्लोमा भी किया है जीएनएम में, जीएनएम डिप्लोमा के साथ में आपको एक साल का अनुभव चाहिए, अगर आपने ये करके रखा है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। फॉर्म को आप कैसे भरेंगे, जैसा कि यूपीएससी का कोई फॉर्म होता है तो उसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले आपको ओटीआर भरना होता है। अगर आपने ओटीआर रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आपको ओटीआर नहीं भरना है, डायरेक्टली आपको लॉगिन करना है और लॉगिन करने पर कुछ इस प्रकार का पोर्टल खुलकर आएगा, जहां से आप देखेंगे लिखा हुआ है dashboard, latest DF, latest notification, application status, application history और view profile, update edit profile. तो अगर हम लेटेस्ट नोटिफिकेशन में जाते हैं तो जो भर्तियां चल रही हैं करंट टाइम पे वहां दिखाएगा। जैसे लिखा हुआ है nursing officer in employees state insurance corporation 2024 यहाँ पर दिया गया है 24, और यहाँ पर लिखा हुआ है, देख सकते हैं कि जो नोटिस संख्या है इसकी बताई गई 52 ऑब्लिक 2024 नर्स और नोटिस की तिथि बताई गई है, यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप पहली बार फॉर्म भरने जा रहे हैं यूपीएससी का कोई भी, तो ओटीआर रजिस्ट्रेशन होगा। ओटीआर यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है one time registration OTR for examination. इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पर लिखा है ऑलरेडी रजिस्टर्ड, तो वो अभ्यर्थी जो पहले से रजिस्टर्ड हो चुके हैं उनके लिए है। अगर आप नए हैं, पहली बार आवेदन करने जा रहे हैं यूपीएससी का, तो न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से ओटीआर फॉर्म खुलकर आएगा, जिसे यहाँ लिखा है नेम, यहाँ पर आपको भरना है अपना नाम, वेरीफाई भी अपना नाम भरना है, और यहाँ से अगर आप नाम बदलना चाहते हैं अपना तो यस करेंगे, इसको नो कर देंगे। जेंडर आपकी क्या है, मेल फीमेल जो भी लागू होता है आप भरेंगे। डेट ऑफ बर्थ अपनी भरेंगे, कंफर्म वही रहेगा। फिर father's name, father's name verify करेंगे, फिर mother's name, mother name verify करेंगे। यहाँ से मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर भरना है। अल्टरनेट जो लिखा मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपको कोई दूसरा मोबाइल नंबर लिखना है। जैसे मान लिया कोई नंबर आपने यहाँ लिख दिया तो अल्टरनेट में आप देना चाहें तो कोई दूसरा भी दे सकते हैं। इसी तरीके से मेल आईडी लिखनी है यहाँ पर आपको, अल्टरनेट मेल आईडी में कोई दूसरी मेल आईडी लिखनी है। यहाँ पर आपको कक्षा 10 जो आपका बोर्ड है उसका एग्जामिनेशन का रोल नंबर भरना है। यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ से आप कोई एक क्वेश्चन को सेलेक्ट करेंगे, जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, जो क्वेश्चन आप सेलेक्ट करते हैं उसी का आंसर आपको यहाँ पर भरना है। और फिर यहाँ पर दिया गया जो कैप्चा कोड है इसे आप यहाँ से फिल करेंगे और फिल करने के बाद में यहाँ पर आप इसको कर देंगे सबमिट। आप जैसे सबमिट करेंगे आपको एक ओटीआर नंबर मिल जाएगा, जहां से आप आसानी से आवेदन कर पाएंगे। जब ओटीआर हम लॉगिन करेंगे तो इंटरफेस हमारा ये होगा और यहाँ से लिखा हुआ है अपडेट Edit OTR one time registration profile, अगर आपने ओटीआर भरा है कोई गलती उसे सुधार भी सकते हैं। यदि सब कुछ सही तो आप क्लिक here to, यहाँ पर लिखा हुआ है click here for part one, भाग एक के लिए यहाँ क्लिक करें। तो इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से कुछ दिशा निर्देश लिख करके आएंगे, इसे आप पढ़ लेंगे और पढ़ने के बाद क्या करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे नीचे पर लिखा हुआ है एस, यहाँ पर एस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे एस पे क्लिक करते हैं अब सारी डिटेल्स जो हमने भरी है खुल करके आ जाएंगे ओटीआर के माध्यम से। फिर यहाँ पर क्या करना है आपको, वैवाहिक स्थिति आपको सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ से नीचे जाना समुदाय, तो अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो उसमें आप सेलेक्ट करेंगे ईडब्ल्यूएस या ओबीसी, एससी, एसटी जो भी हैं, तो वहां पर आपको कम्युनिटी जो सर्टिफिकेट वो भी देना पड़ेगा। और ओबीसी आते हैं तो ओबीसी क्या आप क्रीमी लेयर हैं, तो क्रीमी लेयर वो होते हैं जिनकी सालाना इनकम 8 लाख रुपए से ज्यादा है। नॉन क्रीमी लेयर आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर क्रीमी लेयर नहीं है, यहाँ पर नहीं कर देंगे। फिर आपको क्या करना, जाति प्रमाण पत्र की डिटेल्स आपको यहाँ पर भरनी है। फिर उसके बाद में किसके द्वारा जारी हुआ है ये आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र आपके लिखा होगा। फिर यहाँ लिखा है आय और संपत्ति प्रमाण पत्र यहाँ पर दिया गया है, तो इसे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद में समुदाय पत्र की तारीख क्या है उसे आप यहाँ से भरेंगे। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो जनरल चुन लेंगे, तो आप कुछ भी नहीं भरना है। फिर यहाँ से लिखा है अपनी शैक्षिक योग्यता का चयन करें, तो आपकी जो शैक्षिक योग्यता है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे आपने बीएससी नर्सिंग किया है, या यहाँ पर दिया गया है कि regular course in BSc nursing from a recognised university or institute, post basic BSc किया है आपने, डिप्लोमा इन जनरल नर्सिंग आपने किया है, अगर आपने जीएनएम किया है तो यहाँ से आप जीएनएम सेलेक्ट करेंगे। अगर आप बीएससी नर्सिंग है तो जो भी आपके ऊपर लागू होता है उसे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। फिर अनिवार्य योग्यता यहाँ पर बताई गई, सारी चीजें अपने आप यहाँ से भर जाएंगी। यहाँ पर आपको एक साल का अनुभव भी देना पड़ेगा अगर आप जीएनएम किए हैं। अगर आप बीएससी नर्सिंग है तो यहाँ से क्या होगा आपका कि बीएससी नर्सिंग में कोई एक्स्ट्रा उसमें नहीं बताया गया है, उसमें अनुभव की जरूरत नहीं है। फिर यहाँ से आपको भरना है, अपना पूरा पता भरना है, एड्रेस यहाँ पर line one, line two, line three में आपको पूरा पता भर देना है। उसके बाद यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, शहर का नाम सेलेक्ट करना है, पिन कोड और एरिया कोड जिसमें जो दिया गया है ये फोन नंबर आपको भरना नहीं है। उसके बाद यहाँ से आपको करना है कंटिन्यू। अब जब हम कंटिन्यू करेंगे तो अगला स्टेप जिसका आएगा, यहाँ पर लिखा है आयु में छूट का दावा। यदि आप आयु में छूट चाहते हैं तो इसे आप यहाँ पर करेंगे यस, नहीं तो नो करके कंटिन्यू करके आगे बढ़ जाएंगे। अगला स्टेप जो आपका आएगा, यहाँ पर कह रहा है कि आइडेंटिटी फोटो पहचान पत्र यहाँ पर जो दिया गया है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसा कि पैन कार्ड यहाँ पर दिया गया है, driving licence, Aadhaar card, passport, तो जो भी आप यहाँ से सेलेक्ट करना चाहें उसे आप चुनेंगे और उसी की डिटेल्स आपको भरनी है। अगर आप आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो आधार कार्ड यहाँ चुनना है। फिर यहाँ पर दिया गया है कि प्रोवाइड, अपना आधार आप प्रोवाइड कराना चाहते हैं, यहाँ पर यस करेंगे। फिर यहाँ पर आपको आधार नंबर भरना है, पुष्टि में भी वही भरना है और यहाँ पर उसकी पीडीएफ फाइल को अपलोड करना है आपको। अब यहाँ से हम कंटिन्यू पर क्लिक करके और आगे बढ़ जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद अपनी डिटेल्स को आप यहाँ चेक करेंगे, कोई गलती उसे आप सुधार सकते हैं, जो भी गलतियां होंगी उसको आप आसानी से यहाँ से बदल सकते हैं। उसके बाद में क्या करना है आपको, यहाँ से पेमेंट पे जाना है। जब आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ से आपको भुगतान करना है, फिर फोटोग्राफ अपलोड करना है और फिर केंद्र व घोषणा पत्र आप यहाँ पर जो दिया गया है उसे सहमति आपको देनी है।
अब यहाँ से हमें I agree पर क्लिक करना और ओके कर देना है। इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे। अब फर्स्ट स्टेप जो हमारा कंप्लीट हो चुका है, पहला रजिस्ट्रेशन जो यहाँ पर है हमारा संपूर्ण हो चुका है। अब हम जाएंगे यहाँ पर upload photo and signature image पर, इस पर आपको क्लिक करना है। ध्यान देंगे अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको कोई फीस पेमेंट नहीं करना, फीमेल कैंडिडेट के लिए नहीं करना है। इसमें से आपको यहाँ पर अपलोड फोटोग्राफ सिग्नेचर इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या करना है, फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। जैसे यहाँ पर फोटो जो बताया गया है कि इस प्रकार से आपको फोटो होना चाहिए, नाम के साथ में इसमें जो है डेट भी होनी चाहिए, किस डेट में आपने फोटो क्लिक किया है, और यहाँ से आपको सिग्नेचर इस तरीके का होगा। ये सारी चीजें एक्सेप्ट हो जाएंगी। अगर आप इस तरीके से फोटो अपलोड करते तो ये एक्सेप्ट नहीं होंगी और कैंसिल हो जाएगा फॉर्म। तो यहाँ से ध्यान देना है कि फोटो साइन आपको किस प्रकार से अपलोड करना है, यहाँ पर बताया गया है। फिर यहाँ से हम फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करते हैं। जो फोटोग्राफ का आकार होगा यहाँ पर दिया गया है कि 550 पिक्सल चौड़ाई, 550 पिक्सल ऊंचाई होनी चाहिए इसकी, यहाँ पर दिखा रहा है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि जो इसकी सिग्नेचर के बारे में दिया गया है कि 350 पिक्सल इसका जो है चौड़ाई और 350 पिक्सल इसकी ऊंचाई भी होनी चाहिए। इस तरीके से आप देख सकते हैं। ये जो है आपको साइज देना है, उसके बाद आपको यहाँ से इसे करना है अपलोड। अब फोटो साइन अपलोड होने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, आगे बढ़ें, यहाँ पर आ जाएंगे। आपका फॉर्म जो होगा पूरी तरीके से सबमिट हो चुका है। अब आपको एक काम करना है कि आपको अपना सेंटर सेलेक्ट करना है। यहाँ से लिखा है सेंटर सिलेक्शन, यहाँ से आपको सेंटर सेलेक्ट कर लेना है। एग्जाम सिटी क्या आपकी रहेगी इसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे आप, इसको डिक्लेरेशन फॉर्म जो है यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैंने घोषणा को पढ़ लिया है और सहमत हूँ। यहाँ पर लिखा है कि I have read declaration and agree, finally submit. इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारा फॉर्म जो है पूरी तरीके से सबमिट हो जाएगा, उसका फाइनल प्रिंट जो है हमारे सामने डाउनलोड होकर के आ जाएगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और हमारा जो फाइनल प्रिंट है यहाँ से हमको कंप्लीटली दिखा रहा है और ये फाइनल प्रिंट आपको देखने को यहाँ से मिल जाएगा। देख सकते हैं इस तरीके से आप लोग फाइनल प्रिंट इसका निकाल सकते हैं, का फॉर्म फिल कर सकते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें, ताकि जितनी भी सरकारी नौकरी के फॉर्म आते हैं कैसे फिल करना है आप लोग आसानी से घर बैठे सीख पाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।